Hello everyone, welcome to only IAS. आप सभी ने एक कहावत सुनी होगी, सभी रास्ते स्वर्ग की ओर जाते हैं, all road leads to heaven. यहां पर जब हम एग्जाम की तैयारी करना स्टार्ट करते हैं तो हमने देखा ऐसे बहुत सारे एस्पिरेंट होंगे जो दो घंटे पढ़ाई करके भी एग्जाम को क्लियर करते हैं। रोज की बात कर रहा हूं, मतलब एक दिन नहीं, चार घंटे रोज पढ़ते होंगे तो भी क्लियर हो जाता है एग्जाम, छह घंटे पढ़ते हैं तो भी क्लियर हो जाता है, बारह घंटे पढ़ने वालों का भी ये एग्जाम क्लियर हो जाता है। तो क्या यहां पर यह क्वेश्चन पूछना जरूरी है कि क्या हम कितने देर पढ़े जिससे ये एग्जाम क्लियर हो जाए? बिल्कुल भी नहीं। ये मुझे लगता है कि अच्छे क्वेश्चंस में से नहीं काउंट होता है। आपको क्या करना है, सिंपली अपनी स्ट्रैटेजी डेवलप करनी है, अपना कैलिबर आपको पता होना चाहिए कि मुझे किस पेस पर आगे बढ़ना है जिससे कि ये एग्जाम क्लियर हो सकता है। आप उस स्पेस में अपने आप को डेवलप करिए और उस स्पीड से आगे बढ़ते रहिए। सिंपल सा फंडा है। हमारे पास बहुत सारे कॉल्स और मेल्स आए इस सब्जेक्ट के लिए, Science & Technology के लिए, कि ये एक बड़ा खतरा है उनके ज़िंदगी में जब हम UPSC एग्जाम की बात करते हैं। अब ये बड़ा खतरा इसलिए है क्योंकि इसका कोई स्पेसिफिक बुक नहीं है जिससे कि हम पढ़ें और उस किताब को पढ़ने के बाद हम Science & Technology में ये दावा कर दें कि भाई चलो Science & Technology खत्म हो गया और इससे जितना भी UPSC क्वेश्चन पूछेगा हम लगभग लगभग सॉल्व कर लेंगे, सारे क्वेश्चंस तो किसी भी किताब को पढ़ के नहीं कर सकते हैं, तो चलो अप्रॉक्सीमेशन में जितने भी क्वेश्चंस आते हैं हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। लेकिन ऐसा कोई सोर्स ही नहीं है। साथ ही साथ जो आर्ट साइड के लोग हैं, कॉमर्स साइड के लोग हैं, जिनका Science & Technology बैकग्राउंड नहीं रहा है, उनके लिए तो अफवाह है ये सब्जेक्ट, उनको डर लगता है इस सब्जेक्ट से। इसीलिए फिलहाल हमने अपना द संडे एडिटोरियल चलाया है जिससे कि जिन लोगों को ऐसा डर लगता है ना, उनसे वो Science & Technology पढ़ के थोड़े अपना डर बाहर निकाल सके। फिलहाल आज के जो इस ये पूरा वीडियो है, इस पूरे वीडियो के डिस्कशन का मुद्दा ये है कि आने वाले प्रीलिम्स में 2021 में जो तीन चार महीनों में हमारे सामने आके खड़ा हो जाएगा, इसको हम कैसे टैकल करेंगे अगर हम Science & Technology के पर्सपेक्टिव में बात करें तो। हम आज के इस पूरे वीडियो में कुछ इन टॉपिक्स पर डिस्कशन कर रहे होंगे, जिसमें सबसे पहले हम एक बार सिलेबस के बारे में बात करेंगे कि आखिरकार क्या सिलेबस आता है UPSC के द्वारा। दूसरा, क्वेश्चन किसने पूछे जाते हैं, आखिरकार UPSC में अगर हम लोग Science & Technology के पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं तो पूरे पेपर में कितने क्वेश्चंस होते होंगे। तीसरा, कौन-कौन से सोर्सेज के बारे में हम बात कर सकते हैं जिनके ऊपर हम पढ़ें तो हम बोल सकते हैं कि चलो ठीक है, एक मेजॉरिटी ऑफ द पोर्शन हमारा कवर हो सकता है। चौथा पॉइंट यहाँ पर है कि हमें कितना समय देना चाहिए Science & Technology में, जिससे कि हमें लगे कि हाँ इतना समय सफिशिएंट है और इससे मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चंस हम डील कर सकते हैं, मतलब कॉस्ट टू बेनिफिट रेशियो की बात करेंगे हम इसमें। पांचवा है कि इंपॉर्टेंट एरियाज कौन से हैं जिस पे Science & Technology पर हम थोड़ा फोकस करें, मतलब यहाँ पर हम फोकस कर रहे होंगे स्मार्ट प्रिपरेशन पर कि हम कैसे स्मार्टली उन टॉपिक्स को अलग कर सकते हैं, पिछले चार पांच सालों के क्वेश्चन पेपर्स में कहां से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, जिसके बेसिस पर उन टॉपिक्स को हम प्रायोरिटी दे सकें। छठ छठवां और आखिरी, यहाँ पर कुछ कॉमन मिथ्स होते हैं Science & Technology के लिए कि कैसे क्या डील करना चाहिए, उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे और उनको कैसे अवॉइड करें वो भी हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल सबसे पहले पोर्शन पर आते हैं जिसमें Science & Technology का बेसिक सिलेबस क्या है हम उसके बारे में डील करते हैं। देखो, बहुत कॉमन सी बात है, हर बार UPSC इस बारे में फोकस करता है कि भाई हमें कोई पीएचडी स्कॉलर नहीं चाहिए, हमें केवल जनरल इंफॉर्मेशन वाला पर्सन ही चाहिए। बहुत सारे इसमें जो टॉपिक्स लिखे हैं वो इन्हीं कॉमन सेंस की तरफ इशारा करते हैं। अब जो रेगुलर डेवलपमेंट्स हो रहे हैं, आप सोचो कि आप किसी डिस्ट्रिक्ट को संभालने जा रहे हो तो उसमें आप Science & Technology का यूज तो कर ही सकते हो ना। मान लो कि अगर हमें इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का सही तरीके से उपयोग नहीं पता है तो हम किसी भी एक इंफॉर्मेशन को अगर मास में स्प्रेड करना है तो हमें यही नहीं समझ में आएगा कि इसको स्प्रेड किस तरीके से करें। तो ऐसी जनरल इंफॉर्मेशन हमारे पास होनी चाहिए। अब यहाँ पर साइबर सिक्योरिटी से क्वेश्चन आता है। हम सबको पता है कि आज के इस डिजिटल वर्ल्ड में जो साइबर क्राइम है वो दिन पर दिन बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। अगर उसके बारे में हमें नॉलेज ही नहीं है तो हम कैसे उसको टैकल कर सकेंगे। ऐसा ही common sense general kind of information UPSC आपसे एक्सपेक्ट करता है। कोई भी तीस मार्खा वाली बात करने की जरूरत नहीं है कि मुझे स्पेशलाइजेशन लेना है इस सब्जेक्ट में, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत जनरल इंफॉर्मेशन हो, इररेस्पेक्टिव ऑफ कि आप बीटेक कर रहे हैं या फिर आप कॉमर्स साइड से हैं या फिर आप आर्ट साइड से हैं, मैटर ही नहीं करता है। नहीं तो UPSC अलग से लिखता है ना कि UPSC एग्जाम जो है वो Science & Technology वाले स्टूडेंट्स के लिए है, लेकिन ऐसा तो कहीं लिखा नहीं है फिलहाल। तो ये कुछ सिलेबस है जिसके बारे में आप थोड़ा सा डिटेल से हम डिस्कस कर सकते हैं। बेसिक बात ये होती है कि हमारे दो इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, एक है डीआरडीओ, एक है इसरो। इन दोनों के डेवलपमेंट्स होते हैं, स्पेस मिशंस होते हैं, या फिर हमारे डिफेंस टेक्नोलॉजी में कुछ एडवांसमेंट होते हैं साल दर साल। चूंकि हमारी अचीवमेंट है बीइंग एन इंडियन सिटीजन, और जब आप इस India को रिप्रेजेंट कर रहे होगे बीइंग अ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटर, तो आपको क्या समझ में आना चाहिए कि हमें एटलीस्ट वो सारी इंफॉर्मेशन तो होनी चाहिए ना कि हम अभी एक्चुअल प्लेस में कहाँ पर हैं। आप सोचो कि इंडिया नेपाल बॉर्डर पर अगर आपकी पोस्टिंग हो जाए या फिर इंडिया चाइना बॉर्डर पर आपकी पोस्टिंग हो जाए, तो वहां पर आपको ये सारी चीजें की जरूरत होगी कि नहीं। सिमिलर फॉर्म में आपको उतनी इंफॉर्मेशन की जरूरत है तो आपको पता होना चाहिए। एट लास्ट यहाँ पर आईटी की बात हमने की, स्पेस टेक्नोलॉजीज की बात की हमने, कंप्यूटर और रोबोटिक्स की बात भी करेंगे कि आखिरकार हम पहुंचे कहां पर हैं, हमारे पास कितनी टेक्नोलॉजी का उपयोग हम करके किसी भी फील्ड में आगे बढ़ सकते हैं, उसका जनरल इंफॉर्मेशन हमें होना चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पर नैनो टेक्नोलॉजी, UPSC का one of the favourite topic, दो टॉपिक्स हैं, एक बायोटेक्नोलॉजी, एक नैनो टेक्नोलॉजी। ये दो ऐसा उभरता हुआ साइंस है जिससे कि UPSC को बहुत लगाव है, क्वेश्चंस हर साल आते हैं और इस साल भी आएंगे ही आएंगे। तो इसीलिए ये कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जिनको आप छोड़ नहीं सकते फिलहाल, उसको हम डिस्कस करेंगे अपने इंपॉर्टेंट वाले सेक्शंस में। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। हम देखते हैं कि वेटेज क्या है इस पूरे प्रीलिम्स एग्जाम में। अगर हम लोग देखते हैं तो वो बड़े-बड़े चार्ट्स दिखा के कि भाई 2011 में इतने क्वेश्चन आए थे, 2013 में इतने क्वेश्चन आए थे, कोई मतलब नहीं है। नॉर्मली पता होना चाहिए कितने क्वेश्चंस आते हैं। यहां पर लिखा हुआ है 8 से 19 क्वेश्चंस आते हैं। 19 क्वेश्चन आए थे 2011 में। उसके बाद ऑन एन एवरेज लेवल आप ये बोल सकते हो कि भाई 8 से 10 क्वेश्चन आते हैं, मतलब पूरा पेपर का जायजा लिया जाए तो हमारे पास 10% की यहां पर डोमेन बचता है ये Science & Technology में 10% हिस्सा आता है, ठीक है। ये एक तरफ और इशारा करेगा कि हमारे पास टाइम कितना होना चाहिए इस चीज को पढ़ने के लिए। तो देखो, जितना सब्जेक्ट का डोमेन है उतना ही हमारे पास टाइम भी डिवोट करने का होना चाहिए। तो टाइम कितना देना है, 10%। आप मान के चलो आपके पास 4 महीने का समय है, तो आप कंफ्यूज ही नहीं होगे इस चीज को लेके अब कि इस सब्जेक्ट को कितना इंपॉर्टेंस देना है। जितना क्वेश्चन आता है उसका सेग्रीगेशन आप दे लो, उतना इंपॉर्टेंस दे दो आप। उसके साथ साथ टाइम कॉस्ट बेनिफिट रेशियो भी देखना पड़ेगा। ऐसा ना हो कि हम Science & Technology को पढ़ने के लिए हम एक महीने लगा दे रहे हैं, क्वेश्चन तो 10 ही पूछेगा ना, वो नहीं करना है। वो ऐसा ब्लंडर मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग में से कोई नहीं करता होगा। फिलहाल यहां पर हम बात करते हैं कौन-कौन से सोर्सेस को हम रेफर कर सकते हैं। देखो, UPSC के जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उनके दो पर्टिकुलर डोमेन्स होते हैं। एक होता है अपना करंट अफेयर और दूसरा होता है हमारा स्टैटिक पोर्शन। हर एक सब्जेक्ट इस दो डोमेन में बटा हुआ है। ये दो डोमेन ऐसे होते हैं कि क्वेश्चंस कहीं से भी पूछे जा सकते हैं या फिर इन दोनों के एक सिंगल अप्रोच के साथ भी पूछे जा सकते हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस यहां पर आप देख भी सकते हो। इन सभी क्वेश्चंस का जो सीक्वेंस है वो इस बात पर फोकस करता है कि भाई क्वेश्चंस दो दोनों स्ट्रीम से आते हैं, करंट अफेयर से भी आता है और स्टैटिक पोर्शन से भी आता है। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि Science & Technology current affair oriented subject है, मतलब कि मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चंस हमारे रीसेंट डेवलपमेंट से पूछे जाते हैं। वो नैनो टेक्नोलॉजी के फील्ड में हो, बायोटेक्नोलॉजी के फील्ड में हो, स्पेस टेक्नोलॉजी के फील्ड में हो, आईटी में हो, साइबर सिक्योरिटी के बीच में हो, हर टॉपिक पर जो भी रीसेंट डेवलपमेंट्स हैं, पिछले एक साल के तो है ही हैं, लेकिन 2020 में ऐसे कुछ क्वेश्चंस आए जिसके बेसिस पर हम पिछले एक साल तक अपने आप को रेस्ट्रिक्ट नहीं कर सकते हैं। 2016, 2017 से भी क्वेश्चन आए हैं, लेकिन मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूं कि आप 2016-17 के भी सारे साइंस एंड टेक पढ़ जाओ, क्योंकि वो हमारे टाइम कॉस्ट बेनिफिट रेशियो में कहीं पर भी काउंट नहीं होगा। ऐसे सिचुएशंस में क्वेश्चन अवॉइड करना ही सबसे बेस्ट मेथड है। अगर आपको नहीं आता है तो आप उसके पीछे मत भागो कि 2016-17 से आया तो चलो अब 4 साल का करंट अफेयर पढ़ते हैं, वो तो एक ब्लंडर होगा। मुझे पता है कि आप लोग ऐसा नहीं कर रहे होगे। तो फिलहाल अभी हमें पता है कि हमारे पास दो मेजर सोर्सेज हैं। अगर हम स्टैटिक की बात करें तो हमारे पास ये दो सोर्सेज आते हैं। इसमें से पहला सोर्स है हमारा एनसीईआरटी का, और एक किताब आती है रवि पी अग्रहरी की, वो टाटा मैग्रॉ हिल्स वाली किताब है, मोटी सी ब्लैक कलर की किताब है। तो आप चाहो तो उसको पढ़ सकते हो अगर आप इंटरेस्ट है आपका इस सब्जेक्ट के अंदर तो। लेकिन अगर आप मेरी मानो तो इसमें मेजरली जो है ना वो करंट अफेयर ओरिएंटेड है। तो आप क्या कर सकते हो कि एक साल के करंट अफेयर्स देख लो, रीसेंट डेवलपमेंट्स देख लो। अभी कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हम जब डिस्कस करेंगे तो उसमें वो सारी चीजें भी डिस्कस करेंगे कि रीसेंट डेवलपमेंट कहाँ कहाँ से देखना है जिससे क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो इन सब टॉपिक्स को अगर आप समराइज करते हो तो आपको पता चल जाता है कि भाई देखो ये सारे सोर्सेस हम पढ़ सकते हैं। द हिंदू न्यूज़पेपर आप लोग रेगुलर बेसिस पर देखते ही हो, प्रीलिम बूस्टर वगैरह और एडिटोरियल डिस्कशन में और द संडे एडिटोरियल, इन सबको मिला के Science & Technology के सफिशिएंट अमाउंट ऑफ आर्टिकल्स आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो। तो इसलिए बहुत डरने की बात नहीं है, मेजॉरिटी ऑफ द चीज़ें आपको आती हैं, कुछ कॉमन सेंस का यूज़ करना पड़ेगा। कॉमन सेंस का यूज़ करते कैसे हैं, उसके लिए हमारा लास्ट ईयर में आप सबको पता होगा कि एक 50 डेज रिगरस प्लान चला था। उसमें हमने हर एक सब्जेक्ट को ये तैयार करते हुए दिखाया था कि आखिरकार हमें अप्रोच कैसे रखनी चाहिए जब हम क्वेश्चंस को सॉल्व करने बैठते हैं। हमारा जो कॉमन सेंस का नॉलेज है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर अगर हम लोग बात करें एप्लीकेशन की, Science & Technology में मान लो किसी भी एक पर्टिकुलर पोर्शन का एप्लीकेशन पूछता है कि चलो ये जीनोम एडिटिंग की बात करते हैं, जीनोम एडिटिंग के ये ये एप्लीकेशंस हो सकते हैं, और आप ध्यान दोगे ना तो उसमें कैन भी लिखा होगा। तो जब कैन भी लिखा है तो एग्जामिनर को भी नहीं पता है ना, जो क्वेश्चन फ्रेम कर रहा है उसको भी तो नहीं पता है ना कि इस पर्टिकुलर टूल का या फिर इस पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी का आगे चल के क्या क्या एप्लीकेशन हो सकता है। हो सकता है अगले महीने ही नया एप्लीकेशन आ जाए। तो ऐसे क्वेश्चंस में तो जब संभावनाएँ जताई जाती हैं तो, तो फिर एप्लीकेशन तो कुछ भी हो सकता है ना। अब जैसे सिंपल एक क्वेश्चन आता है कि ड्रोन का क्या क्या एप्लीकेशन हो सकता है। अब लोगों ने दिमाग लगाया कि अच्छा ड्रोन है, ड्रोन सबसे पहले कब देखा था हमने? ड्रोन देखा था भाई जब हम क्लास में छोटे थे तो डस्टर उड़ उड़ के हमारे पास आया करता था मास्टर जी के हिसाब से, तो वो सबसे पहला ड्रोन हमने देख लिया। तो चलो वो तो वो तो अलग बात हो गई। ड्रोन हमने कहाँ देखा, शादी विवाह में जा रहे हैं, पता चला ड्रोन से वो रिकॉर्डिंग वगैरह हो रहा है, तो एक दिमाग में आया कि चलो ड्रोन का एक हिस्सा है कि वीडियो रिकॉर्डिंग में यूज़ हो सकता है। फिर एक आया चलो वीडियो रिकॉर्डिंग ना सही हो सकता है कि हम जब सिक्योरिटी पर्पज से बात करें तो दुश्मन देश के वो जो बॉर्डर होते हैं उस पर निगरानी करने के लिए भी काम आ सकता है। उसके बाद याद आया अच्छा उस कैमरे में अगर नॉर्मल विजुअल कैमरा की जगह अगर हम लोग आईआर सेंसर्स ये सारी चीज़ें लगा दें तो हम उसे टेरेन मैपिंग भी तो कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। उसके बाद न जाने कितनी चीज़ें हम लोग मैप कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं मैप। अच्छा ड्रोन उड़ रहा है ना, उसमें जो टेक्नोलॉजी फिट कर दोगे वो तो अपना बना ही देगा। तो इसीलिए उसका अथाह एप्लीकेशन है। उन केसेस में आपके पास एक ही ऑप्शन बचता है कि जितने भी ऑप्शन बचते हैं हमारे पास, ये हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है, सारे ऑप्शन सही हैं और हमने लगा दिया D option, all of the above is correct. ये एक नुस्खा है जो कि हर बार काम आए इसकी गारंटी मैं नहीं दे रहा हूं आपको, लेकिन हाँ इतना दिमाग आप लगा सकते हो। आप सेफ साइड खेलने की बात करते हो तो ये सेफ साइड खेलना होता है कि आप एग्जामिनर के दिमाग में इंटर करते हो और फिर सोचते हो कि अगर मैं एग्जामिनर होता, मैं क्वेश्चन बनाने वाला होता तो मैं क्वेश्चन कैसे बताता। आप किसी भी एप्लीकेशन के नेगेटिव या फिर ऐसा कभी बोल सकते हो कि इसका ये एप्लीकेशन नहीं है और उस पर क्वेश्चन बनाओगे, नहीं हो सकता है। तो इसीलिए ऐसे कॉमन सेंस का भी यूज आप भरपूर करो और इसके लिए 50 डेज रिग्रेस प्लान हमारा लास्ट ईयर चला था, हो सके तो उसके सभी वीडियोस को एक बार आप वापस से देख सकते हो। फिलहाल इन सभी चीजों के बाद भी अगर आपको डर लगता है कि भाई ये सब्जेक्ट तो अपने बस की है ही नहीं, तो देखो इन सबको कवर करने के लिए हमने मल्टीपल प्रोग्राम्स अपने चलाए हुए हैं। इन मल्टीपल प्रोग्राम्स को अगर 2 मिनट में मैं ब्रीफ करूं तो एक फाउंडेशन बनाने के लिए हमने क्या डेवलप किया है, तेजस प्रोग्राम अभी हाल फिलहाल में ही हमने लॉन्च किया है जो कि 22 फरवरी से स्टार्ट होने जा रहा है। आप चाहो तो उन कोर्सेज को ज्वाइन करके भी ऐसे साइंस एंड टेक ही नहीं, बाकी जितने भी प्रीलिम्स ओरिएंटेड सब्जेक्ट्स हैं इंक्लूडिंग इकोनॉमिक सर्वे, बजट वगैरह वगैरह जो भी आते हैं, करंट अफेयर्स की भी बात भी उसमें होगी, तो हर एक चीज को आप अलग तरीके से डिस्कस कर सकते हो, एक टाइम कंस्ट्रेंट अगर आपके पास है तो।
ठीक है, फिलहाल हम इसी डिस्कशन को आगे कंटिन्यू करते हैं और यहाँ पर टाइमलाइन हमने डिस्कस कर लिया। फिलहाल अब हम बात करते हैं कौन-कौन से हमारे इंपॉर्टेंट एरियाज है जिसके लिए आप ये वीडियो देख रहे हो। चलो देखो, सबसे पहला इंपॉर्टेंट एरिया आता है वो है बायोटेक्नोलॉजी का। बायोटेक्नोलॉजी में हमने जैसे अभी 2020 में क्वेश्चन आया था कि कार्बन नैनोट्यूब्स जो होती हैं इनके यूटिलिटी क्या है, नैनो टेक्नोलॉजी से भी रिलेटेड है और थोड़ा सा बायोटेक्नोलॉजी और इन सबसे भी आप रिलेट करके देख सकते हो। दूसरा यहाँ पर है ICT, information and communication technology. तो 2016, 17, 18, 19, 20 हर साल क्वेश्चन आते हैं। जो मान लो प्रोजेक्ट लून न्यूज में रहा तो वो आ गया, लाईफाई वो भी आ गया, मतलब ऐसे, या फिर लाइट विजिबल या फिर विजिबल लाइट जो होते हैं उससे हम कैसे डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं, उनकी क्या क्या एप्लीकेशंस हैं, वो सारी चीज़ें। जैसे इसमें अब हम लोग मोबाइल चला रहे हैं इस टाइम पर, मोबाइल के ऊपर लिखा होता है वोल्टे, वॉइस ओवर LTE, वो 4G से कैसे डिफरेंट है, 5G से कैसे डिफरेंट है, ये सारी इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए। मतलब मुझे लगता है कि ये तो जनरल इंफॉर्मेशन है, आपकी क्यूरियोसिटी इतनी होनी चाहिए कि आपको ये सारे इंफॉर्मेशन पहले से ही पता हो और इन्हीं के बेसिस पर क्वेश्चंस आते हैं आईसीटी के अंदर। थर्ड टॉपिक है मेडिकल रिसर्च। अब देखो बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो कि दिन पर दिन, जैसे कि अभी हमने देखा कि क्रिस्पर कैस नाइन जो एक कटिंग टूल है और उस पर जीन एडिटिंग टूल हम जिसको बोलते हैं, उस पर क्वेश्चंस लगातार 2 साल से पूछे जा रहे हैं, 3 साल से पूछे जा रहे हैं। यहाँ पर अगर हम लोग कुछ रेडीमेड बेबीज़ की बात करते हैं कि हम क्या उनके जेनेटिक मॉडिफिकेशन करके कुछ चेंजेस ला सकते हैं, हाँ तो ला सकते हैं, बिल्कुल ला सकते हैं, तो उस पर क्वेश्चन पूछ लिया गया है। इसी तरीके से बहुत सारे क्वेश्चंस जो भी मेडिकल रिसर्च पर आते हैं, मतलब आप इस पर ध्यान देना कि क्या नया आया है इस बार मार्केट में, उस पर डेफिनेटली क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ठीक है, चौथा है एडवांस टेक्नोलॉजी। एडवांस टेक्नोलॉजी में हम उन टेक्नोलॉजीज की बात करते हैं जिसका थॉट अभी हमारे दिमाग में आया है केवल। ठीक है, अब दिमाग में आया है तो इसके लिए हम एक बात ये बोल सकते हैं कि क्या होगा, internet of things. Internet of things मतलब अभी हम लोग केवल ऐसा मूवीज में देखते हैं, मतलब आप सिंपल समझो कि ये एडवांस टेक्नोलॉजी वो टेक्नोलॉजी है जो कि हम साईफाई मूवीज में देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम देखते हैं, मान के चलो हमने देखा कि एक शीशा है, कोई सुबह सो के उठता है, ब्रश करते हुए सारा शीशा वो तो ब्रश कर रहा है, लेकिन साथ साथ सामने शीशे पर सारे अपडेट्स आ गए, नोटिफिकेशंस आ गए कि अच्छा आज का टास्क ये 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 है, ठीक है, उसने क्लिक किया, साइड कर दिया। सुबह सो के उठा, उसने ऐसे अंगड़ाई ली और फिर विंडो के पर्दे अपने आप हट गए और सूरज की रोशनी अंदर आने लगी। ये सारी चीज़ें जो हैं आपस में इंटरनेट से कनेक्टेड हैं। ये बात होती है इंटरनेट ऑफ थिंग्स की। तो इन पे ऐसे बड़े-बड़े सवाल पूछे गए जिसमें कोई दिमाग ही नहीं लगाना था, आपको कहना था कि भाई ये सारे एप्लीकेशन किसके हैं, ये हैं इंटरनेट ऑफ थिंग्स। बस इंटरनेट ऑफ थिंग्स की डेफिनेशन पता होना तो भी क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है Science & Technology में। तो इसीलिए ये एक ईजी पोर्शन है एडवांस टेक्नोलॉजी में, इस पर डेफिनेटली आपको फोकस करना पड़ेगा।
फिर एक आता है साइबर सिक्योरिटी। देखो साइबर सिक्योरिटी में बहुत सारे अभी ह्यू एंड क्राई हमने देखे, क्राई से याद आता है वाना क्राई, हमने देखा कि एक ऐसे वायरस हैं, ट्रोजन वायरस हो सकते हैं। आपको पता होना चाहिए कि वायरस एक्चुअल में क्या होता है, ट्रोजन वायरस क्या होता है। हमने देखा साइबर क्राइम के ही प्रोटेक्शन में हमने रैंसमवेयर देखा। तो ऐसी ऐसी चीज़ें हम थोड़ा सा एक बार एक स्टेप आगे चल के थोड़ी बेसिक डिटेल्स हम पढ़ लेते हैं। बस एक गूगल सर्च कर लेंगे ना तो भी हमें इन सब पे एक सफिशिएंट अमाउंट ऑफ जो हमारा मटेरियल चाहिए वो मिल जाता है। इन सभी चीज़ों को अगर आपको वापस से नहीं भी मिलता है ना, तो हमने अभी अपनी एक उड़ान सीरीज स्टार्ट की है। उड़ान सीरीज आप सब जानते ही होंगे, बहुत कलरफुल मैगजीन्स हैं। इन मैगजीन में Science & Technology पे हमने भरपूर मेहनत की है, और Science & Technology ही नहीं, मतलब सारे सब्जेक्ट्स पर हमने की है। बट आपको अगर कोई सिंगल सोर्स नहीं मिलता है ना, तो आप इन सभी टॉपिक्स के लिए आप उड़ान को डेफिनेटली अपना एक सिंगल मीडियम सोर्स बना सकते हो। हमने बहुत मेहनत की है उस पर और आपको ये सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स उसमें मिल जाएंगे। अगला टॉपिक है हमारा डीआरडीओ और इसरो का डेवलपमेंट। देखो ये तो हमारे फक्र की बात है कि अब डीआरडीओ ने कुछ अच्छा बनाया है, इसरो ने कुछ अच्छा बनाया है, तो ये तो हमें बीइंग एन इंडियन सिटीजन हमें पता होना चाहिए, ठीक है। तो इसीलिए अब बीइंग एन UPSC एस्पिरेंट आल्सो आपको ये भी पता होना चाहिए कि इसके बेसिक जनरल इंफॉर्मेशन क्या है, बेसिक चीजें, मतलब ऐसा ना हो कि आप उसके Science & Technology के अंदर घुस गए कि कौन सी टेक्नोलॉजी लगा दी, मार्स मिशन गया तो उसमें कौन कौन से इंजन लगा दिए, ये सब नहीं, जनरल इन्फॉर्मेशन, कौन सा फ्यूल यूज हुआ है ये सब आप देख लो, फ्यूल में क्या कुछ ऐसे अलग सी चीज़ें हमने यूज़ कर ली, जैसे क्रायोजेनिक इंजन है तो क्रायोजेनिक इंजन क्या होता है आप एक बार देख लो। अगर हम बात करते हैं, मान के चलो इसरो के स्पेस मिशंस की बात की, बोला गया कि ये सैटेलाइट जो है वो जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहा है, तो जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट आपको पता होना चाहिए क्या है, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट और जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में क्या डिफरेंसेस हैं वो पता होना चाहिए। ऐसे बेसिक डिटेल्स आपको पता होना चाहिए जिससे कि आप अपने सारे क्वेश्चंस को एक कॉमन सेंस के हिसाब से अटेंड कर सको। लास्ट में आता है फिजिक्स, और इसी में आप स्लैश करके ना बायोलॉजी भी इंक्लूड कर लो, क्योंकि देखो UPSC का जो फेवरेट टॉपिक है ना वो है एक तरीके से बायोलॉजी, लेकिन बायोलॉजी का मेजर सेक्शन जो है ना वो इस मेडिकल रिसर्च में मैंने कवर कर लिया है। मान लो जीन एडिटिंग की बात आती है, जीन एडिटिंग अगर बात आती है तो उसमें आपको, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि आपको पता होना चाहिए कि जीन क्या होता है। अगर कोई ह्यूमन जीनोम सीक्वेंसिंग प्रोजेक्ट है तो वो क्या होता है। जीनोम सीक्वेंसिंग में हम जब बात करते हैं तो जीनोम्स और जीन्स में क्या डिफरेंसेस है वो पता होना चाहिए आपको। तो ये कुछ बेसिक साइंसेस हैं, ये बेसिक साइंसेस के लिए ही मैं आपको एनसीईआरटी रिफर करने के लिए बोल रहा हूँ। जैसे कि इसमें फिजिक्स की अगर हम बात करते हैं तो फिजिक्स में आपको पढ़ना रहेगा ब्लैक होल्स क्या होते हैं, ब्लैक होल के बारे में पता हो गया, चलो ठीक है। उसके बाद जैसे अभी हम अपने संडे एडिटोरियल में स्टेलर इवोल्यूशन के बारे में डिस्कस कर रहे थे कि स्टार्स कैसे इवॉल्व होते हैं, कैसे उनका डेथ होता है, कैसे वो न्यूट्रॉन स्टार में कन्वर्ट होते हैं या फिर कैसे उनका ब्लैक होल में कन्वर्जन होता है। ब्लैक होल क्या है इसके बारे में भी हम जल्द ही एक वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। तो ये सारी चीज़ों को हमें पता करना ज़रूरी है, ये बेसिक चीज़ें हैं जिन पे हमें फोकस करना है, ठीक है। चलो ये तो इंपॉर्टेंट एरियाज हो गए। यहाँ पर अगर मैं एक लाइन चार्ट करूं कि भाई सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा है, तो आप सबसे इंपॉर्टेंट बायोटेक्नोलॉजी और स्लैश यहाँ पर नैनो टेक्नोलॉजी छूट गया है, आप इसको भी नोट कर लो। बायोटेक्नोलॉजी, नैनो टेक्नोलॉजी, ये दो चीजें हो गई। इसके बाद आप आईसीटी और मेडिकल रिसर्च को अपने एक कैटेगरी में रख सकते हो। इसके बाद आप एडवांस टेक्नोलॉजी से एक क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो। साइबर सिक्योरिटी से रैंसमवेयर, वानाक्राई, ये सब पूछा गया था। फिलहाल इस साल ऐसा कोई न्यूज़ में है नहीं बहुत ज़्यादा, इसीलिए इस पर क्वेश्चन पूछा जाए इसकी संभावना थोड़ी तो कम है, लेकिन फिलहाल के क्वेश्चंस में चूंकि आया है इसीलिए मैंने इसको इंपॉर्टेंट एरियाज में लिखा हुआ है। डीआरडीओ इसरो डेवलपमेंट्स हर साल होते हैं। इस साल चलो कोविड का एरा था, उतनी डेवलपमेंट्स नहीं हो पाई, उतने मिशंस नहीं हो पाए हैं, हो सकता है उसके लिए आपको ना आए। इस बार का जो मेजर कंपोनेंट है वो हो सकता है मेडिकल रिसर्च के फील्ड में आए, वो कोविड वैक्सीन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, जैसे कि न्यूमोकोकल वैक्सीन के बारे में लास्ट ईयर उन्होंने पूछ लिया था, तो ऐसे कर करके न्यूमोकोकल कॉन्जुगेट वैक्सीन के बारे में उन्होंने पूछा हुआ है, तो ऐसे वैक्सीनेशन पर कुछ कुछ क्वेश्चंस आ सकते हैं। फिर इसके बाद फिजिक्स और बायोलॉजी की बात करते हैं, तो कुछ अगर मान के चलिए कि हमने नोबेल प्राइजेस देखे, तो नोबेल प्राइज फिजिक्स के फील्ड में कैसे मिला है, बायोलॉजी के फील्ड में कैसे मिला है, उन सब के बारे में भी हमें एक बेसिक साइंस पता होना चाहिए। ये पर्सन नहीं पूछता यहाँ पे, पर्सन अगर पूछने की बात होती है तो, तो स्टेट पीसीएस की बात हो गई कि वहां पर किसने क्या डिस्कवर किया या फिर किसके क्या नए इन्वेंशंस हैं उसके ऊपर वो पूछ लेते हैं नोबेल प्राइज किस पर्सन को मिला, लेकिन यहाँ पर किस चीज पर उस पर्सन को मिला है उस पर फोकस करना होगा हमें, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पोर्शंस थे जिन पे आपको कमांड डेवलप करना है अपने Science & Technology के फील्ड में। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है इस पूरे वीडियो का, आपको ध्यान रखना है इस चीज के लिए। फिर आखिरी भी बात हम करते हैं, यहां पर बात आता है कि हमें कुछ कॉमन मिथ्स हैं जिनके बारे में डिस्कस कर लेना चाहिए। सबसे पहला स्टैटिक वर्सेस करंट अफेयर, जिसके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ये चूंकि करंट अफेयर ओरिएंटेड टॉपिक है तो आपको करंट अफेयर पर स्पेशल फोकस करना है। स्टैटिक के कुछ एक पोर्शन पर एनसीईआरटी की बात कर सकते हो, उसके बायोलॉजी के कुछ चैप्टर्स पढ़ सकते हो, लेकिन बायोलॉजी में जब आप बात कर रहे होगे तो वहां पर बॉटनी, जूलॉजी दो अलग अलग सेक्शंस हैं, ठीक है, तो आप उसमें जूलॉजी पर ज्यादा फोकस कर सकते हो। सिमिलरली जैसे कि प्लांट्स के अलग अलग अगर फाइलम्स हैं तो उन पर आपको डिस्कशन या पढ़ने की जरूरत नहीं है। अब आपको बायोलॉजी में जब जब आप पढ़ रहे हो तो आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए कि भाई हार्ट कैसे फंक्शन करता है, या फिर अब तो वो सब पूछना इन्होंने फिलहाल के लिए बंद कर दिया है। अब आपको सीधे इंट्रिकेसीज पर जाना है जीन्स के लिए, जीन्स क्या होते हैं ये सब वगैरह वगैरह। इसके बाद art and commerce versus BTech, मतलब कि ये एक मिसकंसेप्शन है, लोगों के दिमाग में ये बात बस चुकी है कि मैं आर्ट साइड से हूँ, मैं कॉमर्स साइड से हूँ, इसीलिए मेरे लिए Science & Technology है नहीं, क्वेश्चन आएगा हम छोड़ देंगे। कभी मत छोड़ना, कॉमन गेसिंग हमेशा काम आती है और जनरल इन्फॉर्मेशन का तो खेल है ये पूरा Science & Technology. बेशक आप इस पे फोकस करो और ये कवर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, डेफिनेटली होगा। लास्ट में option D is always correct, ये एक मिथ है, लेकिन देखो बहुत बार काम आता है। 2019 में काम नहीं आया था, उसमें क्या था कि 11 क्वेश्चन कुछ आए हुए थे और उसमें लगभग दो ही ऑप्शन में डी आंसर थे, लेकिन सिमिलरली 2020 में भी 11 क्वेश्चन आए थे और इसमें आपने देखा कि लगभग 7-8 क्वेश्चन के आंसर डी थे। तो मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि डी ऑप्शन पर टिक करना इज ऑलवेज राइट, मतलब लेकिन सेफ साइड होके खेल सकते हो और थोड़ा कॉमन सेंस का यूज करो ना। जरूरी थोड़ी ना कि हर बार डी ऑप्शन सही होगा, लेकिन लगता है कि एप्लीकेशन वाला क्वेश्चन है तो हो सकता है कि D option majority of the time अगर कंफ्यूज हो तो डी लगा के आ जाओ, चांसेस हैं सही हो जाए। मैं बस इतना कह रहा हूं, इसको आप यूनिवर्सल रूल मत मान लेना कभी भी, ठीक है। तो आज के डिस्कशन में बस इतना ही था। आशा करता हूं कि इस पूरे डिस्कशन से आपको बहुत सारी चीजें, इंसाइट्स मिली होंगी, Science & Technology का डर खत्म हुआ होगा। लास्ट में देखो एक बात याद आती है कन्फ्यूशियस की, उन्होंने ये बोला था कि it does not matter how slow you go, फर्क ही नहीं पड़ता है, फर्क इतना पड़ता है कि बस आपको रुकना नहीं है, ठीक है। जिस दिन आप रुक गए, when, when you have stopped your preparation, समझ लो उस दिन गेम फिनिश है आपका। उसके बाद फिर सिलेक्शन की उम्मीद आप छोड़ सकते हो, लेकिन जब तक आप मेहनत कर रहे हो, कर रहे हो, कर रहे हो, तब तक कोई टेंशन नहीं है। आप तीन चीज पर फोकस कर सकते हो, थ्री आर्स। थ्री आर्स कौन कौन से हैं? पहला रीड, दूसरा रिवाइज और तीसरा रिप्रोड्यूस। रिप्रोड्यूस वाला जो सेक्शन है ना, थोड़ा उसको सही तरीके से आप हैंडल करना। होता यूं है कि हम आधे मन से पढ़ के निकल जाते हैं और टॉपिक्स बाद में याद ही नहीं आते हैं। एटलीस्ट आप इस क्षमता में रहो कि आप उसको रिप्रोड्यूस कर सकते हो, not, not just for prelims examination, mains exam में भी यही सारी चीज़ें काम आने वाली हैं। तो उसके लिए फिर अलग से पढ़ो, अलग से उसमें कुछ नोट्स बनाओ, उससे बेहतर क्या है कि आप अभी इसको इस हिसाब से पढ़ लो कि मेंस तक में काम आ जाए, ठीक है। तो बस इसी के साथ इस वीडियो को मैं एंड करता हूँ। Thank you very much for listening it very patiently friends. Have a nice day.